तुशार जी, योगेंद्र यादव जी, स्टेज पे कैसे बोलें, मैं नॉर्मली वरिष्ट नेता बोलता हूँ, बच स्टेज पे, eminent personalities, social activists, और यहां hall में आप सब जो आए हैं, आपका यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, मैं आपसे दू-तीन चीज़े कहना चाता हूँ, पहली चीज यात्रा के बारे में, और जो मेरा अब पिछले डेर साल का जो experience रहा है, पिछले साल हम भारच चोड़ो यात्रा पे निकले, चार हजार किनोमेटर चले, कन्या कुमारी से कश्मीर, और हम सब को, मुझे तो पहली बार, हिंदुस्तान को नजदीकी से देखने का मौका मिला, मेरे दिमाग में एक हिंदुस्तान था, एक impression था, और जैसे ही मैं चलना शुरू किया, वो impression तुटता गया, तुटता गया, बदलता गया, बदलता गया, बदलता गया, और अंत में, जब मैं कश्मीर पहुंचा, मेरा realization यह था, कि जिस चीज़ को मैं हिंदुस्तान मनता था, वो actually हिंदुस्तान था ही नहीं, वो मेरे imagination का हिंदुस्तान था, uninformed हिंदुस्तान था, और यह जो में हिंदुस्तान, भारत चोड़ो यात्रा में जिसको देखा है, यह भी एक प्रकार से, uninformed हिंदुस्तान है, यह पहले वाले हिंदुस्तान से, बहतर informed है, मगर यह भी, हिंदुस्तान की समझ नहीं है, superficial है, मगर उस यात्रा में दो चीज़ें बड़ी क्लियर थें, एक, कि हिंदुस्तान नफरत का देश नहीं है, महबबत का देश है, और इस देश में, इसके डियने में, respect, महबबत, यह बहुत, गहरा है, तो चलते चलते, मेरे दिमाग में यह सवाल आना शुरू हुआ, कि अगर, यह नफरत का देश नहीं है, यह पहला देश है जिसने, इंडिपेंडनेंस की लड़ाई, महबबत से लड़ी, और कोई देश है यह नहीं, मतलब कहते हैं, कि, सिविल राइट्स मूव्मेंट, गांधी जी की फिलोसोफी, उसने गांधी जी की फिलोसोफी का प्रयोग किया, मगर जो, उनको डाइरेक्शन किस ने दिया, उनको डाइरेक्शन गांधी जी ने दिया, हिंदुस्तान ने दिया, साउथ आफरिका में मैं गया था, मंडेला जी ने मुझे यही कहा, कि हमें जो अजार दिये गए, हमारी फ्रीडम स्ट्रगल के जो अजार दिये गए, वो अफरिका के अजार नहीं थे, वो आपके अजार थे, हिंदुस्तान के अजार थे, और वो अजार हमें गांधी जी ने दिये, तो जब मैं चल रहा था मैं मेरे दिमाग में सवाल आया कि अगर हिंदुस्तान मोहबत का देश है तो इसमें नफरत क्यों फैल रही है क्योंकि इतना असान नहीं होना चाहिए नफरत को फैलाना हम कहते हैं बीजेपी नफरत फैलाती है बट कोई न कोई foundation तो होगा कोई न कोई basis तो होगी इस नफरत की तो ये सवाल मेरे दिमाग में था और आस्ते आस्ते मुझे बात समझ आने लगी कि नफरत का कारण अन्याए है कि ये देश में गरीबों के साथ किसानों के साथ दलितों के साथ महिलाओं के साथ युवाओं के साथ सब के साथ हर रोज अन्याए होता रहता है 2-3% लोग है इस देश में जिनको न्याए का एकसेस मिलता है 2-3% जादा से जादा पाँच परसेंट लोग है उनके लिए कोर्ट्स काम करते हैं उनके लिए सरकार काम करती है सारी इंस्टिटूशन्स में उनके लिए जगह है पर अगर हम 90% लोगों को देखे उनके साथ 24 गंटा अन्याय हो रहा है 16 लाग करोड रुपए 20-25 लोगों का कर्जा माफ हुआ GST का पैसा है जनता का पैसा है, किसानों का पैसा है मगर किसानों का एक रुपए माफ नहीं होता है और मैंने सरकार के अंदर से देखा है जब हमने किसान कर्जा माफ माफी की बात उठाई, जब हम सरकार में थे तो रिस्पॉंस मिला कि ये ठीक नहीं है, इससे किसान आलसी हो जाएगा मनरेगा से गरीब व्यक्ति की आदत बिगड़ जाती है मतलब वो काम कर रहा है उसको आप उस काम के लिए पैसा दे रहे हो और उसकी आदत बिगड़ रही है और दूसरी तरफ बीस पच्चिस लोग है उनका सोला लाग कड़ोर रुपय माफ हो रहा है, उनकी आदत नहीं बिगड़ रही वो उसको पता नहीं विकास कहते हैं, डिवेलपमेंट कहते हैं, प्रोग्रेस कहते हैं, पता नहीं क्या कहते हैं तो अगर आप हिंदुस्तान के धन को देखें और उसको ट्रैक करें तो आपको देखेगा कि ये जो सूने की चिडिया कही जाती है इसका पूरा का पूरा धन, किसानों से, युवाओं से, दलितों से, आदिवासियों से, पिच्रों से, छीन कर ये 20, 25, 50, 200 कितने लोग हैं, ज़ादा नहीं है, इनके और फनल होता है तो इसलिए हमने दूसरी यात्रा में नियाईशब जोड़ दिया और इस यात्रा में हमारा फोकस उस पे था, कि किस प्रकार का अन्याए हो रहा है और हर कदम पे, स्टूडन्स के पेपर लीक हो रहे हैं, किसान को MSP नहीं मिल रही मजदूर को minimum wage नहीं मिल रही, छोटे वी अपारियों को GST से दवाया जा रहा है मतलब हर step पे, हर कदम पे, लोग आ रहे थे, कह रहे थे हमारे साथ ये हो रहा है मगर combined consciousness नहीं है एक व्यक्ति कह रहा है, मेरे साथ अन्याए हो रहा है मेरे पास छोटे वी अपारियों आए गुजुरात में, उन्होंने कहा कि GST से, नोट बंदी से हमें बहुत चोट लगी मगर उसी discussion में जो किसान के साथ हो रहा है, वो उनको दिखनी रहा है वो देखी नहीं पारे है तो, मेरे किलाब जो नहीं हो रहा है, वो मुझे दिख रहा है मगर मेरे भाई के साथ हो रहा है, मुझे दिखनी रहा है तो ये बहुत जरूरी बात है क्योंकि जब तक आप अपने भाई के साथ जो अन्याए हो रहा है वो नहीं देखोगे तब तक कोई movement खड़ा नहीं हो सकता मैं जूडो करता हूँ और उसमें एक बड़ी interesting चीज है उसमें जब उसमें जमीन पर गिरना पड़ता है भेका जाता है व्यक्ति को तो जब पहले व्यक्ति शुरू करता है तो वो अपने आपको protect करने की कोशिश करता है जमीन पे गिरोगे तो फिर आप अपने आपकी रक्षा करते हो फिर थोड़ा अडवांस होता है फिर उसको बात समझ आती है वो जमीन की रक्षा करना शुरू कर देता है मतलब don't protect yourself, protect the mat और बड़े मज़े की बात दिखती है कि जब आप जमीन को protect करते हो तो automatically जमीन आपको protect करती है तो movement कैसे बनती है movement जब बनती है जब मैं अपने दर्थ को छोड़ कर मेरे side में जो खड़ा है उसके दर्थ की रक्षा करना शुरू करता हूँ automatically वो मेरी रक्षा करेगा, उसको करना ही पड़ेगा तो ये एक mental leap की ज़रूरत है सब को दिख रहा है कि भई किसान को दिख रहा है, मजदूर को दिख रहा है सब को दिख रहा है, मगर एक दूसरे का दर्थ नहीं दिख रहा किसी को मेरा experience है दूसरी यात्रा का आकरी बात देखिए आपने राहुल गांदी का नाम बहुत बाद लिया कांचा जी मेरे दोस्त है उन्होंने नारे भी दे दिये ये राहुल गांदी नहीं है ये हिंदुस्तान में कोरोणो लोगों की फीलिंग है उनमें से मैं एक हूँ और आप मेरे उपर फोकस कर देते हैं बट भारत जोड़ो यात्रा में मैंने अपने आखों से देखा मैं अकेला नहीं चल रहा था लाकों लोग चले थे मेरे साथ और एक्चली भारत जोड़ो यात्रा की स्ट्रेंथ राहुल गांदी नहीं था भारत जोड़ो यात्रा की स्ट्रेंथ वो बाकि लोग थे तो उन पे भी फोकुस होना चाहिए लड़ना हमें एक साथ है और ये हिंदुस्तान के दो एक्स्प्रेशन के बीच में लड़ाई है ये राहुल गांदी, मोधी, बीजेपी, कॉंग्रेस के बीच में लड़ाई नहीं है हिंदुस्तान के नेचर के अंदर दो आत्माएं हैं और ये उन दोनों आत्माएं के बीच में लड़ाई है एक आत्मा कहती है कि हिंदुस्तान बीच से चलाया जाएगा उपर से चलाया जाएगा और सारे लोग उपर देखके ओडर लेके इस देश को चलाएंगे और ये एक सोचने का तरीका है इंदुस्तान में बहुत सारे लोग इसको मानते हैं एक्सेप्ट करते हैं और एक दूसरा तरीका है कि हिंदुस्तान को डी-सेंट्रलाइस तरीके से हिंदुस्तान के सब लोगों को सुनकर चलाय जाएगा जिसको हम अगर आप धार्मिक तरीके से बोलना चाहते हैं शिव की बारात बोल लीजिए कि सब लोगों को जगे देके निर्णने लिया जाता है जैसे योगेंद्र यादव जी अभी बैठे हैं बड़ी इंट्रिस्टिंग बात आपको बताओ तीन-चार महीने पहले इन्होंने हमें का देखिये हमें ये जो गैरन्टीज है हमें क्लियरली बता देना चाहिए देश को कि इंडिया संगठन इंडिया गटबंदन आएगा तो क्या करेगा और आज मैंने इनसे पूछा कि आप बताइए ये जो हमने गैरन्टीज बेश के सामने रखी हैं इससे आप खुश हैं तो इन्हों नों कहां मैं खुश हूँ मगर बहुत के ओटिक डिसक्शन हुआ कि यह एक्चली कॉंग्रेस पार्टी की राहूल गांधी की खारगे जी की इंडिया गटबंदन की गैरन्टीज नहीं है यह एक्चली हिंदुस्तान की अवाज है उसको हमने चुन चुन के चुन चुन के सुन के निकाला है उसको रिफाइन किया है कि BJP यहें काम करी नहीं सकती क्यों कि उनका तरीका सेंट्रलाइज़ है उपर से बोलते है कि नरेंद्र मोदी जी रेडार की बात करेंगे कि सब कुछ नरेंद्र मोदी जी से निकलता है, उनके विजन में और RSS के विजन में ग्यान एक व्यक्ति के पास है, किसान के पास ग्यान ही नहीं है, मज़़ूर के पास ग्यान ही नहीं है, बेरोजगार युवा को कोई समझ नहीं है, IIT के डिगरी है, तो पूरी दुनिया को समझ गया, ये थिंकिंग है, तो इसके खिलाब हमारी लड़ाई हो रही है, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा साइंटिस्ट, जितना उसमें ग्यान है, उतना ही ग्यान हिंदुस्तान के किसान में है, बस दूसरे तरीके का है, मैं बिंगॉल गया, और वहाँ पे वो महिलाए थी, इसी यात्रा पे महिलाए थी, वो बीड़ी बना रही थी, उनके हाथ में जो स्किल थी, बीड़ी बनाती थी, उनके हाथ में जो स्किल थी, मैंने अपनी जिंदगी में कभी पहले नहीं दिखी, मैंने ट्राइ किया, मतलब एक बीड़ी मतलब मैंने रोल करने की कोशिश की नहीं हो रही थी मुझसे, तो वो सालों का मतलब सालों की स्किल हो और उसका इस देश में कोई आधर नहीं हो रहा उस महिला को आप financial support दीजिए उसकी मदद कीजिए मेक इन इंडिया उससे करवाई है और फिर देखे क्या मज़ा आता है तो ये दो अलग तरीकें की सोच की लड़ाई है इसमें हम सब एक साथ लड़ रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है और गबराने की कोई जरुवत नहीं है ये आप मत सोचिए कि बीजेपी आ गई Constitution को खतम कर देंगे ये कर दें कुछ नहीं इनमें इतना दम नहीं है ये नहीं कर सकते हैं ये इन्होंने मीडिया को capture कर रखा है ये आवाज बहुत करते हैं मगर सचाई और हिंदुस्तान हमारे साइड है धन्यवाद झाल